हेलो welcome guys, मैं हूं मंजय और आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्व के chemistry का चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है रासायनिक बलगतिकी, जिसे इंग्लिश में बोला जाता है केमिकल काइनेटिक्स। गाइज, इस चैप्टर में हम लोग बेसिक से एडवांस लेवल तक के सारे चीज़ों को डिस्कस करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। तो गाइज, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि रासायनिक बलगतिकी किसे कहते हैं। अगर रासायनिक बलगतिकी की अगर बात की जाए तो हम लोग बोल सकते हैं कि रसायन विज्ञान की वैसी शाखा जिसमें किसी प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया के वेग, अभिक्रिया वेग को प्रभावित करने वाले कारक, उस अभिक्रिया की क्रियाविधि अथवा अभिक्रिया में होने वाले ऊर्जा परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है, उसे रासायनिक बलगतिकी कहा जाता है। तो गाइज, कोई भी रासायनिक अभिक्रिया हो, किसी टाइप्स का हो, कोई भी प्रकार हो रासायनिक अभिक्रिया का, और उस रासायनिक अभिक्रिया का जो वेग होगा, यानी कि उस वेग को प्रभावित करने वाले जो कारक होते हैं और उस रासायनिक अभिक्रिया की क्रियाविधि क्या होगा और उसमें किस प्रकार से ऊर्जा का परिवर्तन होता है, ये सारे के सारे चीज़ जिस रसायन विज्ञान की शाखा में डिस्कस किया जाता है उसे कहा जाता है रासायनिक बल गतिकी। बात समझ में आ रही है? रासायनिक बल गतिकी की अगर बात की जाए तो यह फिजिकल chemistry का एक भाग है। फिजिकल chemistry को हिंदी में बोला जाता है भौतिक रसायन, है ना। यानी कि रासायनिक बल गतिकी जो है वह भौतिक रसायन की एक शाखा है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है गाइज? कोई भी जो रासायनिक अभिक्रिया होता है, अगर उसके वेग के आधार पे देखा जाए तो हम लोग रासायनिक अभिक्रिया को तीन प्रकार से बांट सकते हैं। एक ऐसी रासायनिक अभिक्रिया होती है जो बहुत ही तीव्र गति से होती है, इसलिए इसका नाम ही दे दिया जाता है तीव्र गति अभिक्रियाएं। ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिनको पूरा होने में बहुत कम समय लगता है, अर्थात जो अभिक्रिया कुछ क्षणों में ही पूर्ण हो जाती है, तो इस प्रकार के जो रासायनिक अभिक्रिया होती है उसे बोला जाता है तीव्र गति की अभिक्रिया। बात समझ में आ रही है? और यह जो अभिक्रिया होती है आपका आयनिक अभिक्रिया हो सकता है, उदासीनीकरण उदासीनीकरण अभिक्रिया हो सकता है, ठीक है। और एग्जाम्पल्स की अगर बात की जाए तो कुछ इस प्रकार के एग्जाम्पल हम लोग बोल सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे सिल्वर नाइट्रेट को आप देख सकते हैं और NaCl के साथ उसका रिएक्शन कराया जा रहा है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सिल्वर जो होता है एक मेटल होता है, इसलिए सिल्वर पे वन पॉजिटिव चार्ज होगा।
और नेगेटिव चार्ज जो होगा वह एन ओ थ्री पे होगा। उसी प्रकार से एन ए सी एल में एन ए जो होता है मतलब जो सोडियम होता है वह मेटल होता है, इसलिए उस पर पॉजिटिव चार्ज होगा और क्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज होगा। अगर इस रासायनिक अभिक्रिया को कंप्लीट किया जाए तो यहाँ से दो चीज़ें टूटकर बाहर निकलेंगी और वह कौन-कौन से हो सकता है, तो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज के साथ यह अलग हो जाएगा N O three N A, यानी कि N A N O three क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ठीक है, और क्या हो जाएगा, ए जी सी एल अलग हो जाएगा। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। तो इस प्रकार से क्या बन जाएगा, सिल्वर क्लोराइड बन जाएगा और सोडियम नाइट्रेट बन जाएगा। तो यह जो अभिक्रिया है, यह जो अभिक्रिया है आपका उदासीनीकरण अभिक्रिया नहीं है और इसको बोल सकते हैं हम लोग आयनिक अभिक्रिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आयन्स टूटे हैं और आयन ही जुड़ा है, तो इस टाइप के जो रिएक्शंस होते हैं आयनिक अभिक्रिया का एग्जाम्पल है, जो कि काफ़ी तीव्र गति से होता है, इसलिए इसको तीव्र गति की अभिक्रिया भी बोल सकते हैं, ठीक है। दूसरा अभिक्रिया की अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या चीज़ है, एच सी एल है ना। एच सी एल एक प्रकार का क्या चीज़ है, एसिड है, अम्ल है, उसको रिएक्शन करा रहे हैं एन ए ओ एच के साथ। एन ए ओ एच क्या होता है, बेस होता है, क्षार होता है, और एसिड और बेस को जब रिएक्शन कराते हैं तो वह क्या बनाता है, सॉल्ट बनाता है और वाटर बनाता है, और इस अभिक्रिया को बोला जाता है उदासीनीकरण अभिक्रिया। और उदासीनीकरण जो अभिक्रिया होता है यह भी एक प्रकार का तीव्र गति की अभिक्रिया होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो अभी जो एग्जाम्पल हम लोग देखे दोनों के दोनों एग्जाम्पल जो है वह तीव्र गति की अभिक्रिया का ही एग्जाम्पल है। गाइज एक बात इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वह क्या चीज़ है, जो एन ओ थ्री है, मतलब ए जी एन ओ थ्री, जिन, जिनको सिल्वर नाइट्रेट के नाम से जाना जाता है, उसको लूनर कास्टिक भी कहा जाता है, जिसका उपयोग जो होता है अमीट स्याही बनाने में किया जाता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, है ना। तो सिल्वर नाइट्रेट जो होता है वह क्या चीज़, अमीट जो स्याही होता है उसको बनाने में इसका यूज किया जाता है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है गाइज। यदि दूसरे प्रकार की अभिक्रिया की अगर बात की जाए तो वह होता है मध्यम गति की अभिक्रिया, है ना। ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिनको पूरा होने में न तो अल्प समय लगता है, यानी कि कम समय भी नहीं लगता है, और न ही अधिक समय लगता है, यानी कि न तो टाइम उसमें ज़्यादा लगेगा और ना तो टाइम क्या होगा, कम लगेगा। अर्थात यह जो अभिक्रिया होगा वह सामान्य वेग से संपन्न होगा, है ना। तो इस प्रकार के जो अभिक्रिया होता है उसको बोला जाता है मध्यम गति की अभिक्रिया, है ना। अगर एग्जाम्पल की अगर बात करते हैं, जैसे आप शर्करा का, शर्करा मतलब चीनी जो होता है उसका प्रतिपन देख सकते हैं। प्रतिपन का मतलब प्रतिलोपन होता है, या फिर बोल सकते हैं स्टार्च का जल अपघटन जो होता है, है ना, तो उसका उसको भी बोल सकते हैं कि यह जो मध्यम गति की अभिक्रिया है। जैसे जो शर्करा होती है इसको इक्षु शर्करा भी बोला जाता है, है ना। तो जो शर्करा है जिसका फार्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven, ठीक है। अब उसको जैसे हम लोग जल में घोल देते हैं, मतलब चीनी को जब जल में घोलेंगे तो वह दो चीज़ में टूट जाएगा, है ना। क्या चीज़ में टूटेगा? एक टूटता है ग्लूकोज में C six H twelve O six, और दूसरा जो टूटता है वह होता है फ्रुक्टोज में, जिसका केमिकल फार्मूला ग्लूकोज के जैसा ही होता है C six H twelve O six, है ना। दोनों का केमिकल फार्मूला अगर देखा जाए तो दोनों का सेम होता है, बट इसमें डिफरेंट क्या होता है वो हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे बायोमोलिकुल्स, तो वहाँ पे हम लोग इसको जानेंगे, ठीक है। यानी कि दोनों का मोलेकुलर फार्मूला तो सेम है, बट इसमें थोड़ा सा स्ट्रक्चर में डिफरेंट होता है। दोनों के इसमें जो फंक्शनल ग्रुप होते हैं उसमें क्या चेंजिंग होता है उसके आधार पे इन दोनों का नामकरण अलग-अलग किया जाता है। ऐसे मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, जो ग्लूकोज होता है इसमें, इसमें एल्डिहाइड नाम का आपका फंक्शनल ग्रुप पाया जाता है, और जो फ्रुक्टोज होता है इसमें कीटोन नाम का क्या पाया जाता है, फंक्शनल ग्रुप, है ना। इसलिए इन दोनों का नाम अलग-अलग किया जाता है, ठीक है। बट यह अभी हम लोग को डिस्कस नहीं करनी है, हम लोग को ये चीज़ डिस्कस करना है कि यह जो केमिकल रिएक्शन होता है यह आपका मध्यम प्रकार का अभिक्रिया है, है ना। मध्यम का मतलब क्या चीज़ बोल सकते हैं, इसको ना तो अभिक्रिया को कंप्लीट होने में ज़्यादा समय लगेगा और ना ही तो कम समय लगेगा, यानी कि सामान्य गति से अभिक्रिया जो होगा कंप्लीट होगा। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। और यदि तीसरी प्रकार की अगर बात की जाए तो वह है मंद गति की अभिक्रिया, है ना। मंद का मतलब होता है धीमा, है ना, यानी कि ऐसी रासायनिक अभिक्रिया होगा जिसको पूरा होने में बहुत ज़्यादा समय लगेगा, यानी कि वह जो अभिक्रिया होगा धीरे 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 संपन्न होगा, इसका मतलब उसमें टाइम जो होगा बहुत ज़्यादा लगेगा, इसलिए इसको बोला जाता है मंद गति की अभिक्रिया, ठीक है। और यह कैसे होता है और इस अभिक्रिया की अगर एग्जाम्पल की अगर बात करते हैं तो क्या होगा, लोहे पर जंग लगना, है ना। लोहा जो होता है उस पर जो जंग लगता है बहुत टाइम लग जाता है, देखते हैं उसमें क्या होता है, आपको एक साल दो साल भी लग जाते हैं। तो जंग लगना बहुत ही क्या होता है, बहुत धीरे धीरे होता है, उसमें जो प्रक्रिया होती है बहुत धीमी गति से होती है, इसलिए इसको बोला जाता है मंद गति की अभिक्रिया। दूसरा एग्जाम्पल क्या बोल सकते हैं, दूध का दही में परिवर्तन होना, है ना। दूध से दही अगर बनाना है तो उसमें भी आप देख सकते हैं ट्वेंटी फोर आवर्स या ट्वेल्व आवर्स टाइम लग जाते हैं, तो अभी धीमी गति की अभिक्रिया हो सकता है।
और क्या बोल सकते हैं, H two plus O two की अभिक्रिया, है ना। यानी कि सिंपल सा अभिक्रिया अगर आप जानते हैं कि हाइड्रोजन को जब ऑक्सीजन में मिलाते हैं तो क्या बनता है, एच टू ओ बनता है, जल बनता है। लेकिन अगर इसमें उत्प्रेरक नहीं मिलाते हैं तो इस अभिक्रिया को कंप्लीट होने में लगभग 10 साल का टाइम लग सकता है। सोचिए, यानी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अभिक्रिया करके जल बनाने में 10 साल तक टाइम लग सकता है। अगर इसी में उत्प्रेरक थोड़ा सा मिला देते प्लेटिनम का तो यही अभिक्रिया आपका 2 मिनट में कंप्लीट हो जाएगा। तो सोचिए 10 साल का सफ़र 2 मिनट में क्या हो रहा है, वह कवर कर रहा है। तो यानी कि इस टाइप के जो अभिक्रिया होते हैं वह होते हैं मंद गति की अभिक्रिया। यहाँ तक समझ में आ रही है। और लोहे पे जंग लगना कैसे, आप उसको इस प्रकार से समझ सकते हैं, जो आयरन होता है, ठीक है, और आयरन का जो सरफेस होता है, जब उस सरफेस पे वाटर पड़ता है, है ना, वाटर पड़ा, ठीक है, वाटर अपना कुछ उसका पार्टिकल्स होंगे वाटर, ठीक है, और उसका कुछ ना कुछ जैसे 2-3 वाटर के मॉलिक्यूल्स उस पर पड़े, तो अब जो आयरन होता है वह आयरन ऑक्सीजन के प्रेजेंस में है, तो उससे ऑक्सीजन भी लिया, यानी कि आयरन के साथ 3 चीज़ें इसमें हो गई, आयरन हुआ, ऑक्सीजन हुआ और जल हुआ, ठीक है। जब आपस में रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, F E two O three into X S two O, है ना, जिसका नाम होता है जलयोजित फेरिक ऑक्साइड, है ना, और इसी का नाम देते हैं जंग लगना। बात समझ में आ रही है। और यह एक प्रकार का केमिकल रिएक्शंस होता है, और यह जो केमिकल रिएक्शन है मंद गति की अभिक्रिया है, ठीक है, क्योंकि इसको कंप्लीट होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। तो गाइज अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया है कि केमिकल रिएक्शंस के टाइप्स के बारे में, जो हम लोग इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं तीन टाइप के, यानी कि जो तीव्र गति से होगा, जो न तो तीव्र गति से न तो धीमी गति से, मतलब जो सामान्य गति से होगा। तीसरा जो पढ़े जो बहुत ही धीमी गति से होगा। अच्छा, यह जो अभिक्रिया हो रहा है इसमें जो गति की बात की जा रही है, अर्थात मतलब उस रासायनिक अभिक्रिया की वेग के बारे में बात की जा रही है। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि अभिक्रिया का वेग क्या होता है, अभिक्रिया का दर क्या होता है, अभिक्रिया की गति क्या होता है। तीनों चीज़ एक ही होता है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अभिक्रिया का वेग कहिए या फिर अभिक्रिया का दर कहिए या अभिक्रिया की गति कहिए, तीनों का तीनों चीज़ एक ही होता है, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है रेट ऑफ रिएक्शन। यहाँ तक समझ में आ रही है बात। अगर रेट ऑफ रिएक्शंस की अगर बात की जाए तो कुछ इस प्रकार से हम लोग बोल सकते हैं, है ना, कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जैसे जैसे अभिक्रिया संपन्न होती है, अभिकारकों की जो सांद्रता होती है वह घटती है एवं उत्पादों की जो सांद्रता होती है वह वृद्धि होती है।
है ना। यानी कि कोई भी जो केमिकल रिएक्शंस होता है, कोई भी जो रासायनिक अभिक्रिया होता है, उस रासायनिक अभिक्रिया में क्या होता है, जो अभिक्रिया में जो अभिकारक होते हैं, समय के साथ अभिकारक का जो क्वांटिटी होता है, अभिकारक का जो मात्रा होता है, उसकी जो सांद्रता होती है वह धीरे-धीरे घटता चला जाता है और उत्पाद बनता चला जाता है। यानी कि उत्पाद की जो सांद्रता होता है वह बढ़ता चला जाता है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। यानी कि अगर एग्जाम्पल की अगर बात करते हैं तो मान लेते हैं कि ए प्लस बी, ठीक है, यह हमारा रिएक्टेंट हुआ और अभिक्रिया स्टार्ट हुआ। तो अभिक्रिया स्टार्ट होगा तो धीरे धीरे टाइम भी लगेगा और यहाँ पे ए प्लस बी की जो सांद्रता होगा वह धीरे धीरे टूटेगा और टूट टूट कर प्रोडक्ट जैसे जैसे बनाता जाएगा तो इसकी जो सांद्रता होगा वह धीरे धीरे घटता चला जाएगा, ठीक है। सांद्रता का मतलब होता है उसका मात्रा, यानी कि अभिकारक की मात्रा मतलब अभिकारक की सांद्रता, उत्पाद की मात्रा मतलब उत्पाद की सांद्रता, ठीक है। अगर मान लेते हैं कि इसका अगर 100 ग्राम अगर लिया जाए तो यह धीरे धीरे 100 ग्राम टूटता चला जाएगा, ठीक है, जैसे जैसे टाइम गुजरेगा। और प्रोडक्ट मान लेते हैं सी प्लस डी, तो क्या होगा, 100 से मान लेते हैं 10 ग्राम कंप्लीट हुआ तो 10 ग्राम यहाँ पे प्रोडक्ट बनेगा। फिर अगला देख रहे हैं कि अगर 20 ग्राम कम हो गया तो 20 ग्राम प्रोडक्ट बनेगा। तो इससे हम लोगों को क्या पता चल रहा है कि अभिकारक की जो सांद्रता होता है वह समय के साथ घटता है और उत्पाद की जो सांद्रता होता है वह समय के साथ क्या होता है, बढ़ता चला जाता है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। तो हम लोग क्या देख देख रहे हैं कि यहाँ पे सांद्रता और समय के बीच कुछ न कुछ है, तो इसीलिए हम लोग सांद्रता और समय के बीच में एक ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं, ठीक है। तो ग्राफ कैसे प्लॉट करेंगे, तो स्टार्टिंग में क्या होगा, जैसे ए अगर टूट कर कोई प्रोडक्ट बना रहा है पी, तो जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं होगा, जब टाइम जीरो होगा, तो उस समय जो कंसंट्रेशन होगा अभिकारक का, अगर हम 100 ग्राम लेते हैं तो 100 ग्राम रहेगा, लेकिन प्रोडक्ट क्या होगा, जीरो होगा। यानी कि अभिकारक का कंसंट्रेशन जब समय जीरो होता है तो उसका कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा होता है, मैक्सिमम होता है। लेकिन जैसे जैसे कंसंट्रेशन क्या होता है, घटेगा, कब, जब टाइम धीरे धीरे पास होता चला जाएगा, है ना। तो जैसे जैसे टाइम गुजरते जाएगा वैसे वैसे सांद्रता का मतलब ए की जो सांद्रता होगा, मतलब अभिकारक की जो सांद्रता होगा वह घटता चला जाएगा, ठीक है। जैसा कि हम लोग ग्राफ में प्लॉट कर सकते हैं, यहाँ पे अगर जीरो है तो स्टार्टिंग में जब टाइम जीरो है तो अभिकारक की सांद्रता मैक्सिमम है, जैसे जैसे टाइम गुजरता जा रहा है तो अभिकारक की सांद्रता धीरे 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 घटता चला जा रहा है, है ना। और एक समय ऐसा आता है कि वह समय के पैरेलल हो जाता है, मतलब अभिक्रिया चलते रहता है, है ना। अभिक्रिया को कंप्लीट होने में अनंत समय लग जाते हैं, यानी कि अभिकारक कुछ न कुछ आपका रहेगा ही रहेगा, है ना। पॉइंट समथिंग भी रह सकता है, कुछ न कुछ रहेगा, है ना। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं, यानी कि अभिकारक की सांद्रता समय के साथ क्या हो रहा है, घटता जा रहा है। और उत्पाद की सांद्रता अगर देखा जाए तो समय जब जीरो था तो उस समय अभिकारक का सांद्रता तो मैक्सिमम था, लेकिन उत्पाद क्या चीज़ था वो भी जीरो था। लेकिन जैसे जैसे टाइम क्या होता है, जैसे जैसे टाइम गुजरता जाता है तो उत्पाद की सांद्रता में क्या होती है, धीरे धीरे वृद्धि होता चला जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक तो ग्राफ समझने में दिक्कत नहीं आ रहा होगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं जैसे जैसे समय गुजरेगा अभिकारक की सांद्रता घटेगी, है ना, और उत्पाद की सांद्रता में क्या होगा, वृद्धि होगा। यहाँ तक समझ में आ रहा है? अगर ये चीज़ समझ में आ रहा है तो हम लोग इसका डिफिनेशन खुद से निकाल सकते हैं, ठीक है। गाइज यदि हम लोग अभिक्रिया के वेग की अगर बात करते हैं तो कुछ इस प्रकार से बोल सकते हैं कि एकांक समय में अभिकारकों की सांद्रता में होने वाली कमी जो होता है उसी को बोलते हैं अभिक्रिया का वेग, है ना। यानी कि एकांक समय मतलब एक सेकंड में कितना अभिकारक की सांद्रता में कमी हुआ, या फिर बोल सकते हैं कि प्रति एकांक समय में अभिकारकों की सांद्रता में कमी और उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि को ही बोला जाता है अभिक्रिया की वेग, है ना। यानी कि प्रति सेकंड, एक सेकंड में कितना अभिकारक की सांद्रता में कमी हुआ या एक सेकंड में कितना उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि हुआ, उसी को बोलते हैं अभिक्रिया का वेग, है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या जानते हैं कि अभिक्रिया का जो वेग होता है, अभिकारक का जो सांद्रता होता है वह घटता जाता है, मतलब उसमें कमी आता जाता है, इसीलिए उसको माइनस चिन्ह से उसको निरूपित करते हैं, है ना। कैसे प्रदर्शित करेंगे आगे हम लोग देखेंगे, है ना। तो इस प्रकार से बोल सकते हैं अभिक्रिया का वेग को अगर हम लोग डिफिनेशन दें तो हम लोग इस प्रकार से दे सकते हैं, है ना। और क्या बोल सकते हैं यहाँ पे कि दूसरा बोल सकते हैं अभिक्रिया का वेग को अगर देखा जाए उसके फार्मूला की अगर बात करते हैं तो क्या लिख सकते हैं कि क्रियाकारकों की सांद्रता में कमी, क्रियाकारक मतलब क्या, अभिकारक, है ना, अभिकारक की सांद्रता में कमी और बटा में लग सकता है क्या, जो कमी होने में जो टाइम लगेगा उसको लिख दीजिए, ठीक है। अभिक्रिया का जो वेग होता है उसको भी से सूचित करते हैं। और यहाँ पे देखिए सांद्रता में परिवर्तन हो रहा है तो परिवर्तन को सूचित करते हैं हम लोग डेल्टा से, है ना। और सांद्रता का मतलब होता है कैपिटल ब्रैकेट अगर लिख दीजिए तो वह होता है सांद्रता, है ना। और यहाँ पे रिएक्टेंट मतलब हो गया अभिकारक, तो अभिकारक की सांद्रता को कैसे लिखेंगे, डेल्टा आर, है ना, कैपिटल ब्रैकेट में, ठीक है। डेल्टा का मतलब होता है परिवर्तन, ठीक है, और कैपिटल ब्रैकेट का मतलब हुआ सांद्रता, उसके अंदर जो रहेगा उसकी सांद्रता, आर है मतलब रिएक्टेंट है मतलब अभिकारक की सांद्रता, और समय में भी परिवर्तन तो होगा इसलिए लिख देंगे डेल्टा टी। और डेल्टा टी क्या हो रहा है, समय के साथ इसके जो सांद्रता है वह घट रहा है, तो इसमें लगा देंगे माइनस, है ना। माइनस चिन्ह से यह पता चलता है कि समय के साथ आर का जो सांद्रता है वह घट रहा है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। तो कुछ इसी प्रकार से उसका उल्टा भी तो बोल सकते हैं कि उसी रासायनिक अभिक्रिया में क्या हो रहा है कि प्रति एकांक समय में उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि भी हो रहा है। तो वृद्धि होने की जो घटना है उसको भी बोलते हैं हम लोग रासायनिक अभिक्रिया का वेग, है ना। और यहाँ पे वृद्धि हो रहा है इसीलिए हम लोग इसको पॉजिटिव से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। और क्या बोल सकते हैं, रासायनिक अभिक्रिया का जो वेग होगा या दो प्रकार से लिख सकते हैं कि उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि बटा वृद्धि होने में जो समय लगेगा, है ना। तो मान लेते हैं केमिकल रिएक्शन are से पी बन रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे प्रोडक्ट क्या बन रहा है, पी। तो अगर वेलोसिटी की अगर बात करते हैं, इसके वेग की अगर बात करते हैं तो क्या लिख सकते हैं कि डेल्टा, डेल्टा मतलब परिवर्तन हो रहा है, और उत्पाद की सांद्रता में मतलब ब्रैकेट लिख दीजिए, समय के साथ मतलब डेल्टा टी लिख दीजिए, और वृद्धि हो रहा है इसलिए प्लस का साइन लिख दीजिए, ठीक है। तो इसको पढ़ेंगे कैसे, समय के साथ उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि हो रहा है। बात समझ में आ रही है। तो कुछ इस प्रकार से हम लोग बोल सकते हैं। यहाँ तक तो दिक्कत नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर ओवरऑल अगर देखा जाए अभिक्रिया का वेग का अगर डिफिनेशन की अगर बात करते हैं तो क्या बोल सकते हैं कि एकांक समय में अभिकारक अथवा उत्पाद की सांद्रता में होने वाला जो परिवर्तन है उसी को बोलते हैं अभिक्रिया का वेग, है ना। यानी कि आप लोग इसको ध्यान से देखेंगे और इसको क्या चीज़ समझेंगे, है ना। तो यही जो डिफिनेशन है, अगर रासायनिक अभिक्रिया का वेग पूछता है एग्जाम में तो आप लोग इसी को लिखेंगे, ठीक है। क्या लिखेंगे कि एकांक समय में अभिकारक अथवा उत्पाद की सांद्रता में होने वाला जो परिवर्तन है उसको बोलते हैं अभिक्रिया का वेग, ठीक है। और अभिक्रिया का वेग बराबर फार्मूला की अगर बात करते हैं तो क्या लिख सकते हैं, अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में परिवर्तन बटा में परिवर्तन में लगा समय, ठीक है। और यहाँ पे अभिकारक के लिए क्या लिख सकते हैं, नेगेटिव, और उत्पाद के लिए क्या लिख सकते हैं, पॉजिटिव। इसीलिए भी बराबर लिख सकते हैं positive negative delta C by delta T. Delta C का मतलब हुआ सांद्रता, कंसंट्रेशन, इसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। यहाँ तक तो समझ में आ रहा होगा। गाइज अब हम लोग देखते हैं कि अभिक्रिया का जो वेग होता है उसका मात्रक क्या होगा, है ना। तो अभिक्रिया का वेग बराबर जो फार्मूला जानते हैं उस फार्मूला में जिसका जो मात्रक होगा उसको वहाँ पे पुट कर देंगे। जैसे हम लोग जानते हैं अभिक्रिया का वेग बराबर क्या होता है, सांद्रता बटा समय, है ना। सांद्रता में परिवर्तन मतलब क्या, सांद्रता ही होगा। समय में परिवर्तन का मतलब क्या होगा, समय ही होगा। और सांद्रता का जो एसआई मात्रक होता है वह होता है मोल पर लीटर, ठीक है। और समय का तो हम लोग सदियों से जानते हैं भाई क्या होता है, वह होता है सेकंड, ठीक है। तो अभिक्रिया का जो वेग होगा उसका अगर मात्रक की अगर बात करते हैं तो क्या होगा, मोल पर लीटर पर सेकेंड, ठीक है। क्या होगा? मोल पर लीटर पर सेकेंड। तो आप इसको ध्यान में रखेंगे क्योंकि एग्जाम में यहाँ पे एमसीक्यू से क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं, है ना। पूछ देगा कि निम्नलिखित में से कौन सा अभिक्रिया के वेग का मात्रक है, ठीक है। तो उसमें से क्या होगा, मोल पर लीटर पर सेकेंड जो ऑप्शन में होगा उसी को क्या करेंगे, टिक लगा देंगे। यहाँ तक समझ में आ रही है बात गाइज। अब हम लोग क्या करेंगे, इसी को ग्राफीय विधि से प्रदर्शित करके देखेंगे, यानी कि अभिक्रिया का जो वेग होगा उसको ग्राफीय विधि से किस प्रकार से हम लोग प्रदर्शित कर सकते हैं। तो जैसा कि अभी हम लोगों ने देखा था कि अभिकारक की जो सांद्रता होता है वह समय के साथ क्या होता है, घटता चला जाता है, ठीक है। और उत्पाद की सांद्रता समय के साथ क्या होता है, बढ़ता चला जाता है। तो यह दो प्रकार का जो ग्राफ है यह अभिकारक के लिए है और यह जो ग्राफ है उत्पाद के लिए है, ठीक है। गाइज जैसा कि हम लोग देख सकते हैं कि जो अभिकारक की जो सांद्रता है वह समय के साथ घट रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखने से क्या पता चल रहा है कि जैसा कि टाइम टी वन था तो अभिकारक की सांद्रता आर वन था, जैसे ही टाइम टी टू पर गया तो अभिकारक की सांद्रता क्या हो गया, आर टू हो गया, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, अभिक्रिया का जो वेग होगा अभिकारकों की सांद्रता में परिवर्तन बटा परिवर्तन में लगा समय। परिवर्तन का मतलब क्या होता है, घटाव। परिवर्तन का मतलब क्या होता है, उसमें क्या बदलाव आया, और बदलाव को कैसे निकालते हैं हम लोग, उसको घटा कर निकालते हैं। तो जो जिसकी सांद्रता ज़्यादा होगा उसमें से उसको क्या कर देंगे, घटा देंगे, ठीक है। तो are to की सांद्रता ज़्यादा था तो are to में से आर वन को क्या कर दीजिए, घटा दीजिए। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। तो क्या लिख सकते हैं, सांद्रता are to minus क्या लिख सकते हैं, आर वन बटा में T two minus T two T one लिख सकते हैं, ठीक है। तो अभिक्रिया का वेग क्या हो जाएगा, देखिए परिवर्तन का मतलब होता है क्या, घटाव, और उसी परिवर्तन को सूचित करते हैं हम लोग डेल्टा से। बात समझ में आ रहा है। तो डेल्टा से इसको सूचित कर देंगे तो लिख देंगे डेल्टा। डेल्टा का मतलब परिवर्तन। और बताइए सांद्रता में से सांद्रता को घटाएंगे तो सांद्रता ही आएगा, और अभिकारक की सांद्रता में से अभिकारक की ही सांद्रता घटाएंगे तो अभिकारक की सांद्रता ही आएगा। इसलिए क्या लिख देंगे, डेल्टा आर, और बटा में क्या लिखेंगे, डेल्टा टी। यहाँ तो बात समझ में आ रही है। और इसी प्रकार से हम लोग देख सकते हैं उत्पाद की सांद्रता में भी, है ना। यानी कि जब टाइम टी वन था तो इसकी सांद्रता पी वन था, जब टाइम टी टू था तो इसका सांद्रता क्या था, पी टू था। तो इसी प्रकार से लिख सकते हैं अभिक्रिया का वेग को क्या लिख देंगे, पी टू माइनस क्या लिखेंगे, पी वन, और बटा में T two minus T one, ठीक है। और अभिक्रिया का वेग बराबर क्या हो जाएगा, प्लस में लिख देंगे डेल्टा पी बटा में डेल्टा टी, है ना। और उत्पाद का जो सांद्रता होगा प्लस में होगा और अभिकारक की जो सांद्रता जो होगा वह माइनस में होगा। यहाँ तक तो समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा।
गाइज आई होप कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक किया कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया कीजिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी कर दिया कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो डिस्कस करेंगे औसत वेग, ताक्षणिक वेग और अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक होते हैं और इससे रिलेटेड, इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी टर्म होगा वे सारे टर्म को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।